नमस्कार दोस्तों, अनुराधा किचन में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराधा और आज बनाने जा रही हूँ कच्चे नारियल का लड्डू। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाता है। अगर आप एक बार इसको बना के खाएंगे तो बाकी की सारी मिठाई भूल जाएंगे फ्रेंड्स, और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। सिर्फ पाँच मिनट में तैयार हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने एक नारियल। ये कच्चा नारियल है जो हम लोग पूजा में चढ़ाते हैं या तो चटनी बनाने के लिए यूज करते हैं, वही नारियल मैंने लिया है। चार चम्मच चीनी, एक चम्मच घी, थोड़ा सा किशमिश, दस से बारह दाना बादाम और बारह से पंद्रह भी दाने काजू। मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स ले लिया। अब इस नारियल को तोड़ना है, इसके ऊपर वाले पार्ट को हटाना है फ्रेंड्स। तो इसको हम एक हथौड़ी के सहायता से इसको धीरे धीरे ऐसे ठोकेंगे, या तो कोई भी आपका जो भी है उससे आप इसको इसे धीरे धीरे चारों तरफ से ठोक के इसका कवर निकाल सकते हैं। तो मैंने सबको लेके निकाल लिया, अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। अब मैंने लिया है एक ग्रेटर, उससे आप देख सकते हैं मेरे पास ये वाला ग्रेटर था। इसको अब ऐसे कद्दूकस करेंगे, जैसे हम गाजर का हलवा बनाने के टाइम गाजर को कद्दूकस करते हैं, उसी तरह हम सारे नारियल मैंने कद्दूकस करके ले लिया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और मैंने इसे अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और कच्चा नारियल था, बहुत इजी से हो गया है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है फ्रेंड्स। तो मैंने इसको करके रख लिया। अब ड्राई फ्रूट्स को कट कर लेती हूँ। किशमिश चाहे तो आप साबुत भी रख सकते हैं या तो बीच में से कट भी लगा सकते हैं। और बादाम को बिल्कुल बारीक से कट लगाएंगे छोटे-छोटे। तो मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया है, काजू और बादाम को। तो देख सकते हैं मैंने सबको कट करके ले लिया है। किशमिश मैंने साबुत रखा है फ्रेंड्स, क्योंकि किशमिश छोटे-छोटे होते हैं तो उसे कट करना कोई ज़रूरी नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं गैस की तरफ आगे की प्रोसेस में। तो मैंने लिया है एक पैन, पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है, गर्म हो गया। अब मैं डाल रही हूँ इसमें घी, जो मैंने एक चम्मच से घी लिया है। और घी अच्छे से गर्म होने देंगे ताकि वो अच्छे से गर्म हो जाए। और घी अच्छे से गर्म हो गया है फ्रेंड्स। अब इसमें डाल देती हूँ ग्रेट किया हुआ नारियल। जैसे हम लोग हलवा बनाते हैं तो उसी तरह इसको भी हम थोड़ा सा भूनेंगे, तब जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए।
तो सारा नारियल डाल के ऐसे भूनते रहेंगे। इतना ध्यान रखें फ्रेंड्स कि हमें लो फ्लेम पे भूनना है। अगर हाई फ्लेम पे हम रखेंगे तो नारियल जलने लगता है और अगर लो फ्लेम पे भूनेंगे तो धीरे धीरे ये लाल होगा और चिपकेगा भी नहीं और आसानी से ये भून जाएगा। तो देखिए मेरा कलर भी चेंज होने लगा है नारियल और मेरा भून मैंने लाल कर लिया है और गोल्डन कलर हो चुका है फ्रेंड्स। अब डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स के साथ भी इसे दो मिनट चला देंगे ताकि अच्छे से और लाल हो जाए और हमें सुनहरा कलर तक भूनते रहना है। अब इसमें हमें ज़्यादा चीज़ों की आवश्यकता नहीं है, इसमें हमें कुछ नहीं डालना है फ्रेंड्स, सिर्फ चार चम्मच चीनी डालेंगे। तो इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि ये कच्चापन ना रहे। और अगर हम कम भूनेंगे तो ये जल्दी ख़राब हो जाएगा, इसीलिए हमें इसे अच्छे से भून लेना है। अब डाल रहे हैं इसमें चार चम्मच चीनी। देख सकते हैं मैंने चार चम्मच चीनी लिया है, जो नॉर्मल चम्मच आप यूज करते हैं खाने में। तो मैंने चार चम्मच चीनी लिया है इसका। और चीनी के साथ इसको थोड़ी देर और भुनेंगे। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। और आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। नारियल के लड्डू सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। तो देखिए मेरा भून के रेडी हो गया। अब इसमें डाल रही हूँ मैंने दो से तीन चम्मच तक दूध, ज़्यादा दूध नहीं है, देख सकते हैं आप ग्लास में मैंने कप में लिया है। तो देखिए लगभग आधा कप दूध लिया है। और इसको अब हम जैसे अपना सूजी का हलवा या तो गाजर का हलवा बनाते हैं उसे धीरे चलाते जाएँगे। तो देखिए मेरा ये ज़्यादा दूध नहीं है, ज़्यादा गीला नहीं हुआ है, इसे हम इसी तरह चलाते रहेंगे। और इसको अब हो गया है, और इसे नहीं चलाना है फ्रेंड्स। अब इसको ऑफ कर देती हूँ और इसका हो अब ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए मेरा वो बन के तैयार है। अब बिल्कुल लड्डू बनने के लिए तैयार है। तो इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए फैन के नीचे रख देंगे फ्रेंड, ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए और मैं इसे आसानी से लड्डू बना सकूँ। तो देखिए बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी होता है। इसे जब भी मीठा खाने का मन करे तो आसानी से बना सकते हैं। हमें कुछ बाहर से लाना भी नहीं है फ्रेंड्स, सिर्फ एक नारियल से हम पंद्रह से बीस लड्डू बना के रख लग सकते हैं महीने दिन के लिए। मेरा बैटर बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब चलिए इसका लड्डू बना लेती हूँ। तो इसे हमें हाथ में घी लगाने की आवश्यकता नहीं है और छोटे-छोटे बॉल ऐसे हम बना लेंगे फ्रेंड्स। और ये इसे हम आसानी से बना सक तो देखिए मैंने छोटे छोटे बॉल बना लिया। आप चाहे इसे होली में, दिवाली में या रक्षाबंधन में कोई भी फेस्टिवल में इसे आप बना के खा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स। देखिए मैं, मैं बहुत ही आसान तरीके से नारियल के लड्डू बना के तैयार किया है। अगर आपके पास कच्चा नारियल नहीं है तो सूखा नारियल का भी आप बना सकते हैं और सिर्फ उसको हम मिक्सी से ग्राइंड कर लें और सेम प्रोसेस में उसे बना के रख सकते हैं फ्रेंड्स। नारियल के लड्डू बनाने के लिए ना तो मैंने मिल्क पाउडर यूज किया है, ना ही मावा, कोई ना तो कुछ एक्स्ट्रा दिया है फ्रेंड्स। सिर्फ दूध और चीनी और ड्राई फ्रूट से नारियल का लड्डू तैयार हो गया है। तो देख सकते हैं मेरा एक नारियल में बीस लड्डू तैयार हो गया है फ्रेंड्स। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स और कमेंट में बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक।